नमस्कार, welcome, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज का हमारा विषय है विवाह को लेकर विवाह में होने वाली समस्याओं और परेशानियों का कारण एवं उनके सरल निदान के विषय में हम बात करेंगे। अर्थात हम जानेंगे कि हमारे हथेली में ऐसे कौन-कौन से चिन्ह हैं जो हमारे विवाह में काफ़ी समस्या उत्पन्न करते हैं। उन रेखाओं एवं उन पर्वतों के विषय में, साथ में शीघ्र विवाह हेतु सरल उपाय के संबंध में। आइए आज का विषय हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं रेखाओं के संबंध में। जब विवाह की बात आती है तो हमें बुध पर्वत के नीचे अवस्थित रेखाओं को अवश्य देखनी चाहिए। हमारे कनिष्ठिका उंगली, ये है हमारी लिटिल फिंगर, लिटिल फिंगर के नीचे और आपकी ये होती है हार्ट लाइन। इसके ऊपर यहाँ पर कभी-कभी एक, कभी दो, कभी तीन, चार की संख्या में ये विवाह की रेखाएं होती है। परंतु इन रेखाओं का स्वरूप ही यह बतलाता है कि आपका विवाह शीघ्र संपन्न होगा या काफ़ी समस्या एवं विलंब आएगी। आपको देखना है कि ये जो रेखाएं यहाँ बन रही है, क्या वो रेखाएं सीधी बन रही है या फिर वो रेखाएं थोड़ी नीचे घूमी हुई है। कभी-कभी रेखाएं ऊपर की ओर भी घूमी हुई रहती है, तो कभी-कभी रेखाओं को कोई अन्य रेखा भी काट देती है। मान लिया जाए ये आपका विवाह रेखा है, यदि कोई रेखा आके इसे काट रही हो, इस प्रकार से काट दे, इस प्रकार से काट दे, यदि विवाह रेखा को इस प्रकार से कोई भी रेखा काट दे तो एक तरह से यह कहता है कि ऐसे जातक के विवाह में अनावश्यक रूप से विलंब होगा ही होगा और विवाह में कई तरह की अड़चने आएंगी, समस्याएं भी आएगी। तो विवाह रेखा का कटना बिल्कुल शुभ नहीं माना जाता। ऐसे जातक के विवाह में काफ़ी समस्याएं होती है। कभी-कभी लंबे उम्र बीत जाने के बाद ही विवाह संपन्न हो पाता है। दूसरे चिन्ह की हम बात करें, यदि आपके विवाह रेखा का झुकाव, झुकाव कभी ये नीचे होता है और कभी ऊपर की ओर, यदि विवाह रेखा घूम कर इस प्रकार से मूवमेंट लेके ऊपर की ओर चली जाए, कहाँ? तो कनिष्ठिका उंगली के इस पर्व के आसपास घूम के ऊपर चली जाए, ये जितना घुमाव गहरा होगा ऐसे जातक के विवाह में उतनी ही अधिक विलंब होगी और उतना ही अधिक समस्या होगा।
यदि ये घुमाव गहरा है, मजबूत है, तो कभी-कभी ऐसे जातक का विवाह संपन्न ही नहीं हो पाता है और उसे अविवाहित ही रहना पड़ जाता है। तो आप देखें कि यदि ऐसा चिन्ह किसी जातक के हथेली में है कि विवाह रेखा का घुमाव ऊपर की ओर है, तो अत्यधिक परिश्रम और समस्याओं के बाद ही विवाह संपन्न हो पाता है, या फिर विवाह संपन्न ही नहीं हो पाता है, या फिर ऐसे जातक को विवाह से विरक्ति भी उत्पन्न हो जाती है, इन्हें विवाह करने की इच्छा बिल्कुल नहीं होती। ये चीज़ें भी ये इंगित करता है। आइए विवाह रेखा पर कुछ चिन्ह और होते हैं, हम उसकी बात करते हैं। ये चिन्ह होता है कि आपकी विवाह रेखा कहाँ पर है, क्या ये कनिष्ठिका उंगली के बहुत करीब बन रही है या हृदय। यदि ये हृदय रेखा के करीब बन रही है तो इसका अर्थ होता है कि विवाह में शीघ्रता होगी। परंतु यदि आपका विवाह रेखा कनिष्ठिका उंगली के करीब बन रही है, उंगली के पर्व के करीब, यदि ये स्थिति दिखती है तो कहीं ना कहीं ये बतलाता है कि ऐसे जातक का जो विवाह संपन्न होता है वो काफ़ी विलंब, कभी-कभी 40 वर्ष 45 वर्ष के बाद ही हो पाता है विवाह। जितनी ऊपर आपकी विवाह की रेखा होगी उतना ही विलंब, वैवाहिक विवाह होने में उतना ही विलंब होगा, उतनी ही कठिनाइयाँ होगी और समस्याएं आएगी। ये चीज़ें आपको कैलकुलेशन में देखना चाहिए। विवाह रेखा मान लिया जाए नज़दीक में ही है, परंतु विवाह रेखा के ऊपर किसी प्रकार का तिल हो जाए तो कहीं ना कहीं ये तिल ये बतलाता है कि ऐसे जातक के विवाह में काफ़ी अड़चने आने की संभावना है, काफ़ी समस्या आएगी तथा काफ़ी परिश्रम के बाद ही विवाह संपन्न हो पाएगा। विवाह रेखा पे द्वीप हो तो ये भी शुभ नहीं माना जाता है। विवाह रेखा पे टूट हो तो वैवाहिक संबंध टूटने का भी खतरा बना रहता है। विवाह रेखा यदि काफ़ी कमज़ोर हो, बहुत पतली हो, कमज़ोर हो, तो विवाह चाहकर भी संपन्न नहीं होता है। हमें इन चीज़ों को ध्यान में रखनी चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं हथेली में तिल के संबंध में कि हथेली में तिल हमारे विवाह में किस प्रकार से अड़चने डालता है। चंद्र पर्वत, ये हमारी हथेली का चंद्र पर्वत का स्थान है। चंद्र पर्वत पर यदि तिल हो, कहीं पर भी तिल हो, तो ऐसे जातक के विवाह में काफ़ी समस्याएं आती है। चाहे ये जातक पुरुष हो या महिला हो, विवाह में काफ़ी अड़चने आती है और काफ़ी विवाह विलंब से तय हो पाता है।
यदि हथेली में गुरु पर्वत पर तिल हो तो कहीं न कहीं ये भी वैवाहिक संबंध में तनाव एवं विलंब को दर्शाता है। आपके शनि पर्वत पर यदि तिल बनता हो तो ये आपके धन संबंधी समस्या तो लाएगा ही लाएगा, वैवाहिक जीवन में भी ये समस्या उत्पन्न करने वाला होता है। ये बिल्कुल शुभ नहीं माना जाता। शुक्र पर्वत और अंगूठे के क्षेत्र में भी तिल होना, इस क्षेत्र में हो, इस क्षेत्र में हो, ये भी वैवाहिक संबंध में समस्या वाली तिल कहलाती है। बात करें अब हम पर्वतों के संबंध में, ये होती है गुरु पर्वत। गुरु पर्वत एवं शुक्र पर्वत यदि शुभ अवस्था में हो तो शीघ्रता से विवाह संपन्न होता है, परंतु शुक्र पर्वत दबा हुआ हो, शुक्र पर्वत पे काफ़ी निगेटिव चिन्ह हो, काफ़ी गलत इसमें नकारात्मक चिन्ह बने हो, काफ़ी कटिंग हो, जाल बना हो, तो ऐसे जातक का भी विवाह होने में समस्या उत्पन्न होती है। आइए अब हम बात करते हैं कि शीघ्र विवाह हेतु सरल उपाय कौन-कौन से हमें करनी चाहिए। तो आप पुरुष हो या महिला, अर्थात आप युवक हैं या युवती, कुछ उपाय कॉमन मैं बताऊंगा जो दोनों कर सकते हैं, कुछ उपाय अलग-अलग आपको करने होंगे। यदि आपके घर की किसी युवती की, चाहे आपके घर की कोई भी सदस्य हो, लड़की है, युवती है, उनका विवाह संपन्न नहीं हो पा रहा है, तो सबसे पहला काम करना है कि 16 सोमवार का व्रत आपको करना चाहिए। बिल्कुल सच्चे मन से शीघ्र विवाह होने के अचूक योग बनते हैं। तो पहला है कि 16 सोमवार का व्रत करना है। दूसरा उपाय करना है कि गुरुवार के दिन एक चुटकी हल्दी लेकर, हल्दी जो आप हल्दी डस्ट का प्रयोग अपने रसोई घर में करते हैं, उसी हल्दी का एक चुटकी लेकर गुरुवार के दिन जल में डालकर आपको स्नान करना है, विवाह के शीघ्र योग बनेंगे। तीसरा उपाय करना है, ये दूसरा उपाय युवक और युवतियां दोनों कर सकते हैं। पहला उपाय लड़कियों के लिए विशेष है, दूसरा उपाय लड़के और लड़कियां दोनों कर सकते हैं, हल्दी डालकर स्नान करना। तीसरा उपाय लड़के लड़कियों दोनों के लिए है, ये उपाय है गुरुवार के दिन यथासंभव पीले वस्त्र का धार, पीले वस्त्र धारण करें, येलो वस्त्र धारण करें, पीले भोजन का सेवन करें, ये दोनों लोग कर सकते हैं। चौथा जो सरल मैं उपाय बता रहा हूँ वो गर्ल्स के लिए है कि मंगला गौरी का पाठ करें।
पांचवा उपाय है बॉयज़ के लिए, युवक के लिए कि यथासंभव आप जो है एक मंत्र का जाप करें। ये मंत्र है पत्नी मनोरमा देही मनोवृतानुसारिणीम तारणी दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। ये जो मंत्र है इसका आप पाठ करें, शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। यदि घर में कुमारी युवती हो, विवाह संपन्न नहीं हो पा रहा हो किसी के घर में, तो आपको क्या करना है कि कुछ वास्तु के भी रूल का पालन करना है। आप अपने घर के वायव्य कोण, वायव्य कोण हमारा होता है नॉर्थ अर्थात उत्तर और पश्चिम का कॉर्नर, जिसे वायु कोण कहते हैं। अनमैरिड गर्ल्स और विवाहित लड़कियों को इस कॉर्नर में बने कक्ष में रह निवास करना चाहिए। जब आप इस कॉर्नर वाले कक्ष में निवास करने रहते हैं तो आपके विवाह के अतिशीघ्र संयोग बनते हैं। तो ये थे आज के कुछ कॉमन से सरल उपाय एवं हथेली के कुछ योग। हम मिलते हैं अगले अंक में, पुनः नई चीज़ों के विषय में बात करेंगे। धन्यवाद।